जै मसी की साथियों, परमेश्र पिता की दया और अनुग्रे आप सभी पवित्तर लोगों पर होता रहे, आमीन हमाराज का विशे है, बाइबल में कितने सौर्ग हैं? और आपके लिए कौन सा सौर्ग है? साथियों क्या बाइबल में एक ही स्वर्ग है या अलग अलग तीन स्वर्ग इस वीडियो के मात्यम से हम जे जानेंगे कि बाइबल स्वर्ग के विशे में क्या कहती है परमेशर का वचन स्वर्ग के विशे में हमें क्या बताता है और मृत्यू के पश्चात हमारी आत्मा कहां जाएगी, कहां रहेगी और वहां का रहन सेन कैसा होगा तो आईए हम इस प्रशन का हल खोजते हैं पवित्र शास्तर बाइबल के दूसरा कुरंथियों उसका अध्याय बारां और वचन दो के अनुसार जब हम इस प्रशन को पढ़ते हैं तो यहां पर प्रमेशर के प्रेडित पॉलूस तीसरे स्वरक का वर्नन करते हैं संथ पॉलूस हमें यह बताते हैं वो जिकर करते हैं यहां तीसरे स्वरक का जिसका आशे यह है अगर वो तीसरे स्वरक का वर्नन कर रहे हैं तो पहला और दूसरा स्वरक भी होना चाहिए इसी स्वाल की खोज में आज हम चलेंगे तो दोस्तों परमेशर के दास दीजियस दिनाकरन के अनुसार जो अपनी पुस्तक स्वरक की अंतर द्रिष्टी में इस बात का व्याखन कुछ इस प्रकार से करते हैं वो बताते हैं जब मैं पहली बार पवित्र आत्म के वर्दानों की मेरी खोज में स्वर्ग में ले जाया गया था तो परमेशर ने अपनी दया से मुझे पहले स्वरक की जलग पाने का अनुगो परदान किया इस कश्टों और दुखों से भरे हुए संसार की तुलना में वे कितना भिन था मुझे ये देखकर बहुत ही अश्चरे हुआ कि पहला स्वर्ग इस संसार की किसी पहाडी या सेरगा के समान लग रहा था वहाँ पर उपस्थित पहाडीयों, घाटीयों, जर्नों, इत्यादी के कारण ऐसा लग रहा था कि इस से उन आत्मां को जो पहले स्वर्ग में पहुंचती हैं ऐसा परतीत होता है कि वे संसार के ही किसी दूर या गुप्त क्षेत्र में आ पहुंची है साथियों, पहला स्वर्ग बहुत ही मनमोहक स्थान है यहां पर परमेश्ण की उपस्थिति को महसूस किया जा सकता है ये स्थान बहुत ही सुन्दर पहाड़ीयों से, नधियों से, ज़र्नों से, घाटियों से परिपूर्ण है और देखने पे ये ऐसा महसूस होता है कि आप किसी टूरिष्ट प्लेस में आप पहुंचे हैं, किसी प्रेटन्स थल में आप पहुंचे हैं इतना सुंदर और शान्त वातावरण जहां जाकर परतेक आत्मा आनंद और शान्ती को महसूस करती है वो शांती जो संसार में हमें नहीं मिलती ये बात हमें समझ लेनी चाहिए कि स्वर्क महान वो उंचे परमेशर के लहू से जो उस धुले हुए हैं उनके बच्चों का अंतिम निवास ठान है जो उसके लहू से धुले हुए हैं जैसे मैं आप सबी लोग जितने उसके लहों से धुले हुए हमारा आखरी निवास स्थान स्वर्ग ही है इसलिए कई यूगों से अब तक इस स्वर्गों में आत्मा को इकठा किया जा रहा है जी हां क्रोडों आत्माएं स्वर्ग में रह रही हैं तो हम ये कलपना कर सकते हैं कि वे कितना विशाल स्थान है ये परमेशर का प्रेम ही है जिसके सदके में परमेशर ने मनुश्यों के लिए ये योजना बनाई कि हम उस अद्वैत और महाल परमेशर के बनाई हुए निवास स्थान में ठीका ना पा सके परमेशर का प्रेमी सभाव ही उसे विवश करता है कि परमेशर मनुश्यों के लिए स्वरक कम मार्ग खोले भजन सहिता अध्याए आठ उसका तीन और चार वचन के नुसार यहां लिखा है जब मैं आकाश को जो तेरे हाथों का कारे है और चंद्रमा और तारागनों को जो तूने नियुक्त किये हैं देखता हूं तो फिर मनुश्य क्या है कि तूसका समरन रखे और आदमी क्या है कि तूसकी सुधी ले जी हां दोस्तों परमेश्यों की महमा के सामने मनुश्य कुछ भी नहीं है वो अलोकिक अदबुत विशाल परमेश्यों मनुश्यों की फिकर करता है उनसे प्रेम करता है इसलिए उसे भाया कि उसके हाथ से रचेगे मनुश्य भी उसके साथ उसके अनंत विश्राम में परवेश करें परमेश्यों का धन्यवाद इस सुंदर यूजना के लिए परमेश्यों की स्तूती युगान युग होती रहे आमें जी हाँ इन वचनों के अनुसार ये प्रभु का उमड़ता हुआ प्रेम ही है जो उसकी उपस्थिती में बहकर स्वर्ग में पाई जाने वाली आत्माओं को सारे समय उसके साथ बांध कर रखता है और वे उसकी उपस्थिती में उसके अतुल्य प्रेम में सभी आत्माएं मगन रहती है इसके साथ ये सभी लोग परमेशुर की परशंसा करते रहते हैं जो कि उनके हिर्दे में उमर्ती हुई क्रितग्यता से परेरिध होते हैं और कुरूस पर दर्शाय गए उसके अतुल्य परेम का समरन दिलाते हैं जितने भी लोग इस पहले स्वर्व में होते हैं वो परमेशुर का जो कुरूस पर परमेशुर ने हमें परेम दिखाया जो बलिदान हमें दिया परमेशुर ने हमारे लिए उसके उसी अतुल्य परेम को समरन करते रहते हैं परमेशुर की परशंसा करते रहते हैं लिखा है परकाशितवा के उसके अध्याए पांच और नो वचन में तूने वद्ध होकर अपने लहू से हर एक कुल और भाशा और लोग और जाती में से परमेशर के लिए लोगों को मोल लिया है अलेलुया परमेशर ने हमें मोल लिया है अपना लहू का दान दे कर अपने आपको हमारे लिए निचावर करकर ये परमेशर का प्रेम ही है वरन मनुष्य क्या है कि परमेशर उसकी सुधी रखता है उससे प्यार करता है परमेशर की समहान योजना और प्रेम के लिए हम परमेशर का धन्यवाद करें और ये अब हम देखते हैं कि पहले स्वर्ग में जो जो लोग जो आत्मय रहती हैं वो किस प्रकार किस प्रकार वहां उनका समय वेतीत होता है तो पहले स्वर्ग के निवासियों का वर्नन दोस्तों हम यहाँ देखेंगे कि पहले स्वर्ग में किस परकार के लोग ठिकाना पाएंगे यह पहले स्वर्ग में कैसे लोग जाएंगे लुका अध्याय तेईस उसके 42 और 43 वच्च में बढ़ते हैं कि हमारे प्रभू के साथ कुरूस पर चढ़ाये गए डाकों में से एक ने यह एहसास किया कि वे प्रमेश्वर के पुत्र की उपस्थिती में था वे अपने हिर्दे में काईल हुआ और अपने संगी डाकों से बूला हम अपने पापों का ठीक फल पा रहे हैं पर इसने कोई अनूचित काम नहीं किया फिर उसने प्रभू को दुहाई दे कर कहा कि हे प्रभू येश्वर जब तू अपने राज्य में आए तो मेरी सुधी लेना और येश्वर न उससे कहा मैं तुस्से सच-सच कहता हूँ कि आज ही तुम मेरे साथ स्वर्ग लोक में होगा अब हम इस दृश्वर को गहराई से दिखे जो कुछ भी वे येश्व मसी के विशे में जान पाया वे केवल उन कुछ घंटों में ही समझ पाया जब वे प्रभू के साथ कुरूस पर असीम पीड़ा में लटका हुआ था उसे परमेश्वर या स्वर्ग का कोई पूरव ग्यान नहीं था ऐसे मनुश्य के लिए दोस्तों पहला स्वर्ग ही सबसे आराम दैक स्थान होगा क्योंकि वे उस संसाथ के समान पर तीक्त होता है जहां पर वे पला और मरा था उसी समय उसे मसीग की उपस्थिती में बहुत अच्छा लगेगा क्योंकि वे मसीग के साथ पुरूस पर लटका हुआ था जी हां परमेश्वर आत्मा को स्वर्गी स्थानों में पूरंत्या उसी आत्मिक परिपक्वता के अनुसार रखता है उसी आत्मिक मिचोटी के साथ रखता है जिसमें वे आत्मा संसार में पहुँच पाई है ऐसे लोग उस सर्वशक्तिवान प्रमेश्वर की महिमा एवं चमक की भरपूरी का कभी भी सामना नहीं कर पाएंगे वैसे हम इस तथे को सरलता से समझ सकते हैं कि पहला स्वर्ग संत पौलूस जैसे व्यक्ति के लिए उचित नहीं होगा जिसने मसी में अपनी आत्मिक पहुँच के संबंद में निमलिक्त बातें कही जैसे गलातियों की किताब उसका दो और वीस प्रच्र के नुसार अब मैं मसी में अब मैं जीवित ना रहा परंतु मसी मुझ में जीवित है गलातियों 6.17 के नुसार मैं यीशु के दागों को अपनी देह में लिए फेटता हूँ परमीशन ऐसी परिपक्व आत्मों के लिए ही स्वरग में अगले दो स्थर त्यार किया है पहला स्वरग हम जान चुके हैं आप हम बात करेंगे दूसरे स्वरग की पवित्र शास्तर के नुसार जो लोग इस संसार में उसकी सेवा करते हैं वे लोग परमीशन की दृष्टी में अनमोल हैं क्योंकि वे ही हैं जो मसी के दुख अपने जीवनों में सहते रखते हैं कुलीशियों की किताब एक अध्याय उसका 24 वचन के नुसार संतपोलिस लिखते हैं अब मैं उन दुखों के कारण आनंद करता हूं जो तुम्हारे लिए उठाता हूं और मसी के कलेशियों की घटी उसकी देह के लिए अर्थात कलीशिय के लिए अपने श्रीर में पूरी किये देता हूं पवित्र शास्तर के कुछ और वचन जो इस सब्ते को स्पश्टा पूरब समझाते हैं दानील की किताब अध्याय बारा और तीन के अनुसार तब सिखाने वाले की चमक अकाश मंडल की सी होगी और वे जो बहतों को धर्मी बनाते हैं वे सर्वतार तारों की नाई परकाश मान रहेंगे यहना की किताब अध्याय बारा और उसके 26 वचन के नुसार यहां वचन में बताता है यदि कोई मेरी सेवा करे तो मेरे पिछे हो ले और जहां मैं हूँ वहां मेरा सेवक भी होगा यदि कोई मेरी सेवा करे तो पिता उसका आदर करेगा और यह शाय नभी की किताब अध्याय बावन वचन साथ पहाडों पर उसके पाउं क्या ही सुहावने हैं जो शुब समाचार लाता है जो शांती की बातें सुनाता है और कल्यान का शुब समाचार और उद्धार का संदेश देता है जो सियोन से कहता है तेरा परमेश्वर रज्य करता है दोस्तों इस कारण प्रभु इस बात का बहुत ध्यान रखता है कि जिन लोगों ने इस संसार में उसकी सेवा की है उनकी आत्मा को सम्मानिय स्थान पर रखे ये स्थान पहले और तीसरे सुरक के बीच में है जिस किसी ने किसी छोटे रूप में भी प्रमेश्यर की सेवा की है और उसके या उसके सू समाचार के लिए दुख उठाया है उसे वहां रखा जाता है और प्रभु के द्वारा उसका आदर और सम्मान किया जाता है उसे आदर और सम्मान दिया जाता है प्रभू के द्वारा इस दूसरे स्वर्ग में इस थान में जो विचित्र अनुभूती होती है वे उस महान दैविक सांत्वना वशान्ती की है जो की वहां पर रखी गई आत्माओं को सारे समय घेरे रखती है परमेशर के इन सेवकों ने प्रित्वी परमसी एवं उसके अत्तुले सूसमाचार के लिए बहुत कष्ट भोगे इसलिए उस धर्मी परमेशर ने ये उचित समझा कि उन्हें सदा के लिए स्वर्ग में हर संभव तरीके से शांती परतान करे दूसरा कुरंथियों अध्याए एक और तीन में परमेशर को सदा के लिए दया का पितार और सब परकार की शांती का परमेशर कहा जाता है यही काम दूसरे स्वर्ग में करता है यही वो जगह है जब परमेशर आपको जो भी आपने कश्ट परमेशर क viu ये दुख सही है यहां पर परमेशर आपको आदर सम्मान के साथ वो शांती देता है विश्राम देता है । आराम देता है डीजियस दिनाकरन लिखते हैं ऐसे समय भी थे जब प्रभू ने मुझे दूसरे स्वर्ग में सादू सुंदर सिंख के साथ समय बिताने में समर्थ किया जो कि भारत के एक सूपर सिब्ध संत थे वो दैविक आनंद उनके चहरे पर जहलक रहा था वे अवर्निय है कोई इस बात का अनुबान भी नहीं लगा सकता कि उन्होंने इस संसार में प्रभू के लिए इतना दुख उठाया है हर समय उनके चहरे पर सहज रूप से मुस्कान एवं आनंद दिखाई गेता रहता है ऐसा कहा जाता है एक बार उन्होंने सर्वजनिक रूप से कहा यदि स्वर्ग में मसी के लिए दुख उठाने का कोई अफसर नहीं है तो मैं अपने प्रभू से निवेदन करूँगा कि वे मुझे नर्क में भेज दें ताकि मुझे वहाँ पर उसके लिए दुख उठाने का अनंद प्रापत होता रहे परमेश्वरिन संतों के अंदर प्रभू और उसके सू समाचार के प्रती कितना स्रेष्ठ मन एवं जो अलंद प्रेम पाया जाता था जिसके कारण वश्वे सदैव उसके लिए एवं उसकी सेवकाई के लिए दुख उठाने में अनंद प्रापत करते थे याकूब अध्याए एक उसके दो वचन और प्रेर्टों के काम अध्याए पाँच और एकतालिस वचन के अंशा बाइबल हमें कहती है भजन से इता एक सो पैंटिस और उसके चोदा वचन के अनुसार परमेश्वर अपने दासों के दुर्दशा देखकर तरस खाएगा और वे ऐसा दूसरे स्वर्ग में करता है इस परकार हर समय दूसरे स्वर्ग में मसी का तरस बहता रहता है और हर एक परमेश्वर के सेवग को सदा के लिए दुखों से मुक्त रखता है स्वर्ग के इस भाग में रहने वाले अंगिनत परमेश्वर के जन इस संसार में उसके लिए धीरत से दुख वगश्ट उठाने के लिए सदैर परमेश्वर स्वयम के द्वारा शामती पाने वाले वास्तम में धन्ने लोग है जितनों ने उनके लिए दुख उठाया, कश्ट सहे और सच में परमेश्वर की दृष्टी में धन्ने लोग हैं प्रमेशन उन्हें दूसरे स्वर्ग में रखता है, जहां पर मसी का तरस बहता रहता है, जहां पर वो विश्राम पाते हैं, शांती और आलंद पाते हैं, दूसरे स्वर्ग में इस परकार के लोग पहुंचाय जाते हैं, अब दोस्तों हम बात करेंगे, तीसरे स्वर्ग में कौन-कौन जाता है, कैसे आत्मा है, कैसे लोग वहां जाएंगे, तो साथियों निमिलिक्त वचन, तीसरे स्वर्ग की एक हमें जलक परदान करते हैं, दूसरा कुरंथियों अध्याए बारा और उसका एक से चार जब हम पढ़ते हैं, यद भी गमंड करना तो मेरे लिए ठीक नहीं, तो भी करना पढ़ता है, तो मैं प्रभू के दिये हुए दर्शनों और परकाशों की चर्चा करूँगा, मैं मसी में एक ऐसे मनुष्य को जानता हूँ, चोदा वर्श हुए कि ना जाने देह सहित, ना जाने देह रहित, परमेशर जानता है, ऐसा मनुष्य तीसरे स्वर्ग तक उठा लिया गया, मैं ऐसे मनुश्य को जानता हूँ ना जाने दे सहित ना जाने देह रहित परमेशर जानता है कि स्वर्ग लोग पर वे उठा लिया गया और ऐसी बातें सुनी जो कहने की नहीं और जिनका मुँपर लाना मनुश्य को उचित रही जिस महिमा से ये स्थान भरा रहता है वे शब्दों से व्यक्त नहीं की जा सकती किवल वे जिने इस संसार में परमेशर के साथ चलने का सोभाग के वो अनुभव मिला है वे ही तीसरे स्वर्ग में उसकी महिमा मई उपस्थिती को सहन कर सकते हैं और उसका अनंद उठा सकते है बाइबल हमें बताती है कि हनोक और नुः परमेशर के साथ चलते थे उत्पत्ती पांच, चोबिस और छे नौ के अनुसार इबराहीम परमेशर का मित्र था दूसरा इतिहास बीस और साथ के अनुसार यशाया 41 और उसका 8 और याकूब दो तेश के अनुसार और इस कारण वे उनके साथ साथ चलता था परमेशर मुसा का मित्र था और उससे आमने सामने बातें करता था निर्गमन अध्याए 33 और 11 बचन के अनुसार जब अगर हम देखें या गिनती और 12 और 8 के नुसार परेरित पॉलूस ने कहा कि इस नुसार में वे हर परकार से प्रभू के साथ चलने का यतन करता था यह हम पढ़ सकते हैं पहला कुरंथियों 11 एक गलातियों 6, 17 या 20 के नुसार यह परमेशर के इतने निकड़ था कि यह परमेशर की इच्छा नुसार स्वर्ग में आ जा सकता था दूसरा कुरंथियों 12 उसका एक चार के नुसार इस परकार जैसे युहना था वो भी परमेशर का एक नज़्दी की मित्तर था युहना 13, 23, 23 वचन या 19, 26 वचन 20, 22, 27 वचन यह भी परमेशर के द्वारा स्वर्ग में बुला लिये जाता था जैसे कि परकाशी तवाक्या 24, 1 में लिखा है के वल वे लोग जिनोंने इस संसार में परमेशर के साथ निकरता से चलने का अभ्यास किया है मैं द्वारा बोलता हूँ, सिर्फ वही लोग जिनोंने इस संसार में रहते हुए परमेशर के साथ निकरता से चलने का अभ्यास किया है तीसरे स्वर्ग में उसकी महिमा माई उपस्थिती को सहन कर सकते हैं परमेश्व महिमा से परिपूर्ण है सिर्फ वही लोग जिनको अपने जीवन में जैसे हमने मुसा का बात की हनोग की बात की इबरहेम की बात की युहना की बात की पॉलुस की बात की कुछ इस तरह के लोग ही जिनकी प्रैक्टिस हो चुकी है जिनका अभ्यास हो चुका है वो ही लोग है जो परमिश्वत की महिमा में उपस्थिदी को सैन कर सकते हैं और उसका आनंद उठा सकते हैं प्रव येश्व ने भी अपने पिता से विश्ष्टरिती से मांग की थी कि उसके साथ रहने का सोभागे उन लोगों को दिया जाएए जो कि उसके साथ चलते हैं जैसा कि आप यहनाद है 17 उसके 24 वच्ने पड़ते हैं जहां ये पिता मैं चाहता हूँ कि जिने तूने मुझे दिया जहां मैं हूँ、 वहां वे भी मेरे साथ हों कि वे मेरी उस महिमा को देखें, जो तूने मुझे दी है क्योंकि तूने जगत की उत्पत्ती से पहले मुझसे प्रेम रख lol तो इस कारण केवल वो लोग जिनके अंदर हर समय परमेशक के साथ रहने की इच्छा होती है और जिनों ने इस संसार में मसी की उपस्तिती में रहने का अभ्यास कर लिया है वे लोग तीसरे स्वर्व में आराम पूरवक रहेंगे तो दोस्तों आज हमने सिखा के बाइबल तीन स्वर्वों के विशे में बात करती है इसके लिए हमें स्वर्व कियांतर द्रिश्टी किताब की और इज्जेस दिनाकर्म जी के प्रकाशन की भी हमें जुरूरत पड़ी तो ये थे बाइबल के तीन स्वर्व और किस तरह के लोग किस तरह का जीवन बिताने वाले लोग किस किस जगा पे जाएंगे आज हमने सिखा और इन स्वर्वों में जैसे कि हम बतास चुके हैं किस परकार के लोग जाएंगे आज हमने ये अपने इस वीडियो के मात्यम से देखा हम बिश्वास करते हैं कि ये वीडियो आपको स्वर्व के विशे में ज्यान देने के लिए सक्षम है हमने कोशिश की है कि वाइबल के नजदीक रहें और परमेशर के दास डीजियस दिनाकरम द्वारा बताए गए गुप्त भेद अपने वीडियो के मादन से आपके साथ संजा कर सके परमेशर आप सभी को बहुत ताइस स्याशीश दे और अपनी दया और अनुब्रे से आपको परिपूर्ण करें आमें दोस्तों हमें बताएं कि आपको हमारा ये संदेश कैसा लगा और अधिक वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइक करें और शेयर करें और कमेंट करें धन्यवाद